नमस्कार साथियों आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल क्रिदेंस ट्यूटूरियल स्पे और आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं इंवार्मेंट एंड एकॉलजी जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी के एक्जाम्स के लिए पर्यावन एवं पा सुनाय को फिछार प्लस आवर रॉण मतल्द कर आप हुना में होता है इंक काधा जीन था रहों निक्वी मायमा कर दोक नऊमलार्म ननेट आप सींडित्ल के दमेंड इंवार्मेंट प्रोटेक्शन एक्टा 1986 द्वारा पर्यावन अधनियम 1986 के द्वारा एक पर्यावन की परिवासा दी गई पर्यावन किसी जीव के चारों तरफ घिरे भौतिक एबुम जयविक दसाओं एबुम उनके साथ अंताक्रिया को सम्मिलित करता है तो कोई भी जीव और जन्त हो उसके चारों और जो भौतिक या जयविक दसाओं है उनके साथ उसका पर्यावन क्या है वो पर्यावन कहलाता है तो कौन सा मानव पर्यावन का विद्वान सक्त माना जाता है विद्ध्वांशक या विनालासक मना जरता है घयती की सरवाधिक पुरातन प्रणाली कुण सी है जूम करसी कि जूम की घयती किदर होते है कौन से रीजन में होती है वो कि नौर्फजिस्ट या हिली एरिया में मैं उरिधर जो है वहां पर जूं की खेति होती है है कौन विधा ने मानव को शाममोहिक जीवन प्रकान किया है कौन से विधा है वह परस्पॉलन तो परस्प्वालन जो है मानव जीवन मनजतों के लिए सरवाधिक कारच्छम तापमान और आधरता कितनी होने चीए उसकी कारच्छमता एफिशियंसी बढ़ जाए तो एफिशियंसी कैसे बढ़ेगी जब टंप्रेचर 25 डिग्री होगा और वहां की हुमिडिटी जो होगी आधरता वो 60 परसेंट हो जाएगी मेंग वीजन मेंग वीजन क्लाउड सीडिंग में किन योगकों का प्रयोक की आता है क्लाउड सीडिंग क्लाउड सीडिंग से खृतिम बर्षा की जाती है क्लाउड सीडिंग वारा क्रतिम बर्षा की जाती है इसमें ठोस कारवन डाय अक्साइड और आयोडीन का योगक होता है सिल्वर अयोडाइड एजी आई का मिस्टर का छिड़काव की आ जाता है जिससे वहां पे खृतिम वर्षा होती है में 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 का प्रमुख उद्देश से वर्षन की प्रक्रिया को प्रेट करके अधिक्तम जलवर्षा राच करना है यहां पे पहले सबसे पहले बातल को बनाया जाता है उसके बाद यहां पे शिल्वर आयोडाइड और यहां पर स्टार्ट हो जाती है यहां पर स्टार्ट हो जाएगा नेक्स्ट क्लॉरो-फ्ルॉरो-कार्वन के बाद पोजॉन ड्रका दूसरा विद्ध 탄 कि सबसे पहले C interested तो लिए तो जो निस्तर के छरण का पता सरप्रशांच स्वागाया तो जो निस्तर का छरण उसका डेपलिशन जो डेपलिशन तो जोलेयर का छरण हो रहा उसका सब्स発 Henri पता किसे लगया जोरियव और मैं ने इन्होंने 1985 में एक पेपर फब्लिस किया जिसमें बताया कि ओजोन लेर का छरन हो रहा है और उन्होंने अपनी जो जिसर्स थी वह साउथ पोल पे की थे अंटार्क्टिका पे नेक्स लेखते हैं विस्व की सरवादिक अवशाद का परिवान करने वाली दो नदियां कौन कौन सी है विस्व की सबसे ज्यादा अवशाद मतब उसके अपने साथ सेडिमेंट लेके जाती है तो सबसे ज्यादा सेडिमेंट लेके परिवान करने वाली नदियां कौन कौन सी नंबर वन पे यलो रीवर चाइना में बहती है कि अर्थ विस्ता का मेरिदट किसे कहा जाता है उत्तरभार्त की अर्थविस्ता का मेरिदट गंगा नदीप बहा जाता है टांगा रीवर को प्रिवर गंगा को, उत्तरभार की अर्थवेस्ता का मेरिडन्ड का आ गए है, पस्चिम बंगाल का सोक दामोदर नदी को कहा जाता है, विहार का सोक पॉसी नदी को कहा जाता है, परियोजना की अनुक्रत है है तो दामोदर नदी परियोजना जो ये वैए से में टैनसी घाटी परियोजना है उसका ही रोप है तो अब टैनसी घाती जो है इसे अब ये प्लो कर रही है तैंसी और यह जो रीवर है और यो रीवर की सबसे बड़ी कि ट्रिबूटरी है कि ट्रिबूटरी स्वास्ते हैं सहायक नदी और इसे दच्छिडपूर सनितराज अमेरिका का नरक भी कहा जाता है साउथ हीस्ट यूसे दच्छिडपूर यूसे का नरक आ जाता है ठीक है नेक्स देखते हैं धार्णी विकास के मुख्य पाँच छेतर कॉन-कॉन से हैं धार्णी विकास जो है उसके पाँच मुख्य छेतर कॉन-कॉन से हैं जल उर्जा स्वास्त क्रश येवं जैव विविदता तो धारणी विकास के चार पांच मुख्य जो कारक हैं वो जल उर्जा स्वास्त क्रश और जैव विविदता है इनसे सम्मंदित कोश्चन देख लेते हैं पर्यावन्ट से सम्मंदित जो आपके एक्जामस में पूछे गए हैं बहुत ही इंपर्टेंट है तो पहला कोश्चन है निम्न में से कौन सी विवस्था प्राकृतिक नियमोर से संजालित नहीं होती है खाद श्रंखला और्जा का प्रवा मानव प्रेडित परस्तित की तंत्र जै भूर आसानिक प्रवाओ तो यहां पे जो मानव प्रेडित परस्तित की तंत्र है वो प्राकृतिक नियमों को फॉलो नहीं करता है बाकिस सब जो है उर्जा का प्रवाव हो चाहें खादिस अंकला हो या भू जैव भूर आसानिक प्रवाव हो यह सब प्रकति के नियम को फॉलो करते हैं देखें यहां पे C आप्शन्स आईए second question देखते हैं वनो को काटने का परणाम होता है जो वनो को काटने का क्या परणाम होगा वर्सा और नमी में कमी आएगी मिट्टी का छरण और अनियंत्रिद बाढ़ आएगी उस रता में कमी आएगी इनमें से कोई नहीं तो यहां पे वनो को काटने का परणाम क्या हो सकता है कि यहां पर रौनों को कटने का परणाम मिट्टी का च्छरण और अनेमनतद बार आ सकती है । सउंतरश्च शंग ने वर्ण 22 को किस का किसका किसका अन्त्राश्डी वर्ण चुना आillे दो जार दो को किस संस्था का अंतराश्टी वर्स सुना ले। तो सतत्विकास का, स्वच्चता वर्स का, वन संदच्छण वर्स का, जल संदच्छण वर्स का, तो यहाँ पे यह आप्शन सही है। सतत्विका सस्टेनेवल डबलब्मेंट का सस्टेनेवल डबलब्मेंट का 2002 का अंतरास्टी वर्ष चुना है नेक्स्त क्वेशन पारिस्तत की तंत्र में एक टिकाव जेव समूँ है पारिस्तत की तंत्र में एक टिकाव जेव समूँ कौन सा है संक्रमड इकोटोन अनुक्रमड सक्सेशन चरम अवस्था क्लाइमेक्स और क्रामिकी यहां पर इकोटोन जो है वह एक टिकाव जेव तंत्र एक लुक्राइब है नेक्स और लास्ट कॉशन देखते हैं भारत में धारणी विकास के द्रस्ट कोंड़ से सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है कोहला खनिस तेलेवम गैस जल विद्दुत और परमाड उर्जा तो यहां पे सबसे अच्छा विद्दुत पात का स्रोत कौन सा है जल विद्दुत है अच्छा स्रोता है कि आज की लास की इसमाप करते हैं और अशा करते हैं कि आपको यह लेक्चर अच्छा लगा होगा अगर हमारा एक्च्छा लगाए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए शेर कीजिए और बेल आइकान दवाना मत भूलिए और अपने दोस्तों को भी श अंद्वा जैहनी जै भारत